नमस्कार और आदाव दोस्तों आप सुनना सुरू कर चुके हैं सुरीले दिरों की दास्तान पिछले कुछ महीनों से पूरी दुनिया में कोबिट-19 नाम की वबा ने तबाही मचा रखी है इसकी दूसरी लहर ने पूरे हिंदुस्तान को सुगवार करके रख दिया है जाहिर है इस वजह से नए एपिसोड को पेश करने में देर दर देर होती चली गई हाकिकत तो यही है कि ना मुहबत ना दोस्ती के लिए वक्त रुकता नहीं किसी के लिए हर कोई प्यार ढूंडता है यहां अपनी तनहा सी जिन्दगी के लिए वक्त के साथ चलता रहे यही बहतर है आदमी के लिए लहाजा हम लेकर हाजिर हुए हैं हिंदोस्तान और पाकिस्तान की फिल्मों की तारीख की बेहत मकबूल और मसहूर हस्ती मुखतार बेगम साहिबा की बदूलत ही एक अवल दर्जे की सिंगर और एक्ट्रिस हिंदोस्तान और पाकिस्तान की अवाम को नसीब हुई अतहर नफीस की लिखी नजम वो इश्क जो हम से रूट गया और फयाज हास्मी की नजम आज जाने की जिद न करो गाने बाली बेहत मकबूल फनकारा फरीदा खानम को आज भला कौन नहीं जानता मसहूर फनकारा फरीदा खानम मुखतार बेगम साहिवा की छोटी बेहन है मुखतार बेगम यू तो उतना नाम नहीं कमा सकी जितना नाम फरीदा खानम का हुआ लेकिन फरीदा को फरीदा बनाने में मुखतार बेगम का बड़ा हाथ है फरीदा खानम जब महज साथ बरस की थी तब ही से उन्होंने अपनी बड़ी बहन मुखतार वेगम से ख्याल सीखना सुरू कर दिया था फरीदा खानम के कदरदान इस बात से अच्छी तरह वाकिफ है कि उनके गायन में ख्याल का क्या मुकाम है इतना ही नहीं ऐसी कई सारी घजलें और नजमें हैं जिन्हें पहले मुखतार वेगम ने गाकर एक रास्ते की तामीर की बाद में उसी रास्ते पर बने उनके पैरों के निशान पर चल कर फरीदा ने गायकी का आला मकाम हासिल किया यह बात दीगर है कि आज मुखतार वेगम के बारे में ज्यादा मालूम नहीं है मगर सन 1930 से लेकर 1940 का जो दौर है उस पे मुखतार वेगम की गिंती आला दर्जे के फनकारों में की जाती थी महदी हसन साहब ने जिस वक्त गाना सुरू किया था उस वक्त बेगम अख्तर और अख्तरी वाई फैजाबादी उस्ताद बरकत अली खां और मुखतार वेगम गजल गायकी के तीन बेहद मजबूत पिलर माने जाते थे इस से आप मुखतार वेगम के टेलेंट और गायकी के नाजो अंदाज और उचाई का बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं करी के हुँ खुलेला नसीर में बार की खुश्बू उडा दिलाई है गे सुवे यार की चोरी कहीं खुलेला सन 1930 की दाई में मुखतार वेगम हिंदुस्तानी क्लासिकल मौसिकी और गजल गायकी के अलावा हिंदी फिल्मों की बहतरीन अदाकरा के तोर पर मसहूर हस्तियों में गेनी जाती थी लोग उन्हें क्वीन सौंग स्ट्रेस या हिंदुस्तान की मेलोडी क्वीन कहते थे 1920 की दाई में मुखतार वेगम ने एक सिंगर और स्टेज आर्टिस्ट के तोर पर अपने करियर की शुरुआत की थी सन 1931 में उन्होंने अपना स्क्रीन डेब्यू किया और सन 1932 में बनी फिल्म स्रवन कुमार, इंदर सभा, मुफलिस आशिक, हिंदुस्तान, हथिली दुलहन, अली बाबा और चालिस चोगर और 1933 में बनी फिल्म रामाईड, नल दम्यंती, औरत का प्यार और आख का नसा, सन 1934 की फिल्म सीता और 1935 की मजनू, दिल की प्यास, 1936 में बनी फिल्म प्रेम की आग, और सन 1947 में बनी फिल्म मतवाली हीरा तक उन्होंने फिल्मों में लगातार काम किया प्रेम की आग और भीष्म जैसी फिल्मों में उन्होंने संगीत भी दिया इसके बाद पूरे हिंदुस्तान में मुखतार बेगम के नाम की ऐसी धूम मच गई कि तमाम बड़े रियासतों के राजा और महराजा उन्हें साही दरबार में आकर अपना गाना पेश करने के लिए लाजमी तोर पर दावत नामा भेजने लगे एक बार हैदराबाद दकन के निजाम ने अपनी रानी के बगल में मुखतार बेगम साहिबा को बैठने के लिए कुरसी की पेश कस की यह उस जमाने में बहुत बड़ा एजाज था लिहाजा निजाम साहब के कोर्ट के हाकिमों ने इसके लिए उनकी खूब तनकीद की थी इस मौामले में अपनी रियासत के हाकिमों की तन्कीद की खब निजाम साहब को लगी तो उन्होंने एलानिया तोर पर कहा कि मैंने मुखतार बेगम की कला और टेलिंट को रानी साहिबा की बगल वाली कुर्सी ओफर की थी सन 1947 में जब हिंदुस्तान तक्सीम हुआ तो मुखतार बेगम साहिबा नए बने मुल्क पाकिस्तान चली गई वहाँ उन्होंने लाहोर की फिल्मों और रेडियो पाकिस्तान के लिए गाना जारी रखा सन 1901 में अमरिजसर में पैदावी मुखतार बेगम का नाम ऐसी अजीम फनकारा के तोर पर लिया जाता है जिन्होंने मैडम नूर जहां को मौसिकी और एक्टिंग की दुनिया से तारुफ करवाया था शुर्वात में मुखतार बेगम साहिवा को मिया महरवान खहां से मौसिकी की तालीम मिली उसके बाद हिंदुस्तानी पंजाब के पटियाला घराने के उस्ताद आशिक अली खां की सरपरस्ती में लमवे बक तक मौसिकी की तालीम चलती रही उस्ताद आशिक अली खान साहब क्लासिकल मौसकी की तमाम बारिकियां उन्हें इस तरह आसान बना कर सिखाते कि मुखतार बीबी को ठुमरी दादरा और घजल गाने में महारत हासिल होती चली गई उस्ताद साहब उन्हें सिखाने के बाद जब अपने घर चले जाते तो मुखतार बीगम जरासा कुछ खा पी कर फौरन रियाज करने में जुट जाती खान साहब की दी हुई हिदायक पर अमल करते हुए जब तक उस चीज़ को पका करके नहीं गाले थी उनकर रियाज मसलसल चलता रहता इस मेहनत का बहुत बहतर नतीजा निकला उनके मीठे गले और बहतरीन गायकी के खबर सुबा पंजाब के कौने कौने में फैल गई पंजाब और पंजाब से बाहर के तमाम रियासतों के रईस और पैसे बाले बड़े हुक्ताम उनकी महफिल में आने लगे उस वक्त के बड़े जमीनदार अपनी हवेलियों में सजाई जाने वाली महफिलों में गाने के लिए मुखतार विगम साहिवा को बुलाने लगे उन दिनों मौसिकी, ठीटर और फिल्मों का एक बड़ा मरकज सुबा बंगाल का कलकता सहर हुआ करता था कलकता में जिसके आर्ट की तारीफ हो गई, उसको लाहोर से लेकर बंबई तक लोग अपने पलकों पर बिठा लेते थे मुखतार विगम साहिवा को भी लगा कि कलकता को फतह किये बगएर बात नहीं बनेगी उन्होंने पंजाब छोड़कर कलकता जाने का फैसला कर लिया चुकि वो एक ट्रेंड क्लासिकल सिंगर थी, देखने में बला की खोबसूरत और उर्दू जबान पर अच्छा खासा कमांड था सो कलकता जाते ही उन्हें नाटकों में अहम किरदार निवाने के मौके मिल गए उन दिनों जिन नाटकों की धूम मची रहती थी, उन तमाम नाटकों को लिखने वाले थे तीन अपरेल 1889 को सहर बनारस के मौला गोबिंद कला नारियल बाजार में पैदा हुए जनाब आगाहसर कस्मीरी साहब आगाहसर का असल नाम आगा मुहम्मद साह था, उनके वालिद गनी साह तिजारत के सिलसले में कस्मीर से बनारस आए थे और वहीं आबाद हो गए थे, आगाह ने अरबी और फारसी की अब्ददाई तालीम हासिल की और कुरान मजीद के सोलह पारे भी हिफ्ज कर लिए उनकी बच्पन से ही ड्रामा और सायरी में गहरी दिल्चस्पी थी 18 साल की उम्र में आफतावे महबत नाम से उन्होंने ड्रामा लिखा जिसे उस वक्त के मसहूर ड्रामा निगारों में महदी हसन लखनवी को दिखाया तो उन्होंने तंज करते हुए कहा कि ड्रामा निगारी बच्चों का खेल नहीं है मुंसी एहसन लखनवी की इस बात को आगा हस्र कस्मीरी ने चुनोती के रूप में कुबूल किया और अपनी तखलीकी काबिलियक से ऐसा करारा जबाब दिया कि आज आगा हस्र के बिना अर्दू ड्रामे की तारीख पूरी नहीं हो सकती आगा हस्र कस्मीरी ने सेक्सपियर के जिन ड्रामों को अर्दू में तर्जमा किया उनमें सहीद नाज, सैद हवस, सफेद खून, खाब हस्ती बहुत अहम है अभी हम उनका कहा एक सेर देख लेते हैं वो मुकदर न रहा और वो जमाना न रहा तुम जो बिगाने हुए कोई यगाना न रहा अब सोचेंगे आप कि मुखतार बेगम का किस्ता बयान करते करते मैं आपको आगा हस्तर कस्मेरी साहब का किस्ता क्यों बताने लगा तो जनाब, वो इसलिए क्योंकि मुखतार बेगम की सादी इन्ही आगा हस्तर कस्मेरी साहब से हुई थी आगा हस्तर कलकत्ता में थीटर के दुनिया के बिताग बाजसा थे आगा साहब की सरपरस्ती की वज़ा से मुखतार वेगम को खुब काम मिला और उन्होंने खुब पैसा कमाया दोनों करीब आते गए लहाजा कलकत्ता में दोनोंने निकाह कर लिया 1933 में एक फिल्म बनी थी औरत का प्यार जिसके डिरेक्टर थे ए आर कारदार इस फिल्म में राग दर्वारी में आगा साहब की एक घजल कंपोज की गई थी जिसके बोल थे चोरी कहीं खुले न नसी में बहार की सबू उडा के लाई है गेसुवे यार की गुलसन में देखकर मेरे मस्त सवाब को सर्बाई जा रही है जवानी बहार की इस घजल को सुनकर आज भी आप इसकी मासूमियत और रुमानियत को महसूस कर सकते हैं जिसका लिंक हमने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है उस पर आप क्लिक करके इसको सुन सकते हैं मुखतार बेगम ने आल इंडिया रीडियो के लिए भी खूब गाया ग्रामफोन कंपनी और रेडियो के लिए बीबी मुखतार ने उर्दू के और कई नामचीन सायरों की घजलें गाई वे पूर्बी स्टाइल में ठुमरी गाने के अलावा पंजाबी में भी गाती थी वे जब तक जीवित रही यानि जब तक उनकी सिहत ठीक रही तब तक वे गाती रही बेबी मुखतार बेगम और आगा हसर सहाब के सिपारिश से ही मैडम नूर जहां को कलकता में फिल्मों में काम मिला था और मुखतार बेगम और आगा साहब नहीं उनका नाम अल्लाह वसाई से बदल कर बेबी नूर जहां किया था किसी बीमारी की वज़ा से 28 अप्रेल 1935 को आगा साहब का लाहूर में इंतकाल हो गया सोहर के गुजर जाने के बाद हिंदोस्तान में उनका यू भी दिल नहीं लगता था लहाजा सन 1947 के अगस्त में जब हिंदोस्तान का बटवारा हुआ और पाकिस्तान नाम से एक नया मुलक वजूद में आया तो मुखतार बेगम ने पाकिस्तान जाने का फैसला किया और वह लाहूर चली गई लाहूर में उन्होंने पहले से साधी सुदा कमर जहां से दूसरी साधी की जनके पास पहली साधी से पैदा हुए बच्चे भी थे जब तक वे हयात रही तब तक उनकी यह साधी चली मुखतार बेगम ने कमर जहां की पहली साधी से हुए बेटे एजाज से अपनी छोटी बहन घजल गाई का फरीदा खानम साहिबा की तीसरी बेटी फरजाना की साधी करवाई जो आजकल अमेरिका के न्यू जर्सी में रहते हैं हम आपको यहाँ एक किस्सा और बताते चलें कि पाकिस्तान के लोग जिस एक्ट्रेस को रानी मुखतार के नाम से जानते हैं उनको नासिरा से रानी मुखतार बेगम ने बनाया था नासिरा के अबबा मुखतार बेगम के यहां ड्रैवर थे अब चुकी नासिरा के घर वाले उसकी बहतर परवरिस करने के काबिल नहीं थे इसलिए मुखतार बेगम ने उसे गोद ले लिया मुखतार बेगम चाहती थी कि नासिरा उन्ही की तरह एक गाईका बने लेकिन नासिरा गाने से ज्यादा डांस का सौक रखती थी लेहाजा बेगम मुखतार ने नासिरा को उस्ताद घुलाम हुसैन और उस्ताद खुरसीद से डांस की तालीम दिलवाई एक दिन जब मसहूर फिल्म डिरेक्टर अनबर कमाल पासा मुखतार बेगम के घर अपनी अगली फिल्म सूरज मुखी की सुटिंग के सिलसले में आए तो उनकी नजर नासिरा पर पड़ी और उन्होंने अपने फिल्म में नासिरा से काम करवाने का फैसला कर लिया इस तरह नासिरा फिल्मों में आ गई इस फिल्म में मुखतार बेगम ने गाने भी गाये थे नासिरा को चुकि मुखतार बेगम रानी बेटी कहकर पकारती थी इसलिए नासिरा को रानी मुखतार नाम मिल गया अपने आखरी सालों में वे कराची में रही जहां 25 फरवरी 1982 को उन्होंने इस फानी दुनिया को अलविदा कहा काफी दिनों से सुरीले दिनों की दास्तान में अपनी दास्तान जिन्दगी और दास्तान मौसकी सुनाने के लिए मरहुम बड़ी कनीज तमंचाजान पन्नाबाई बेनजीर बेगम वगर दहलीज पर खड़ी इंतजार कर रही है अफसोस कि तारीख मौसकी के कपकपाते होटों की जानिब इधर जरा कम नजर गई जिसकी धारा अब बह चली है मसलसल बहती रहेगी मस्तक्बिल में इंसाल्लाग चलिए तो इन ही बातों के साथ अगली महफिल तक के लिए हम आप से अलविदा कहते हैं खुदा खुदा